नमस्कार बुद्ध अप्रिल से 27 अप्रिल के मद्ध में जो है बुद्ध आपके जर्ब पत्रिका में नीची के रहेंगे जो दिखाता है कि इस महेंने हो सकता है कि किस मुकदमा से रिलेटेट थोड़ी सी संखर्स आपको नीची तोर पे कराएगा 14 अप्रिल से सूर्य मीन रासी से हट करके मेस रासी में उच्च के हो जाएंगे जो यह दिखाता है कि कहीं न तो कहीं इस महेंने बिवास से रिलेटेट कुछ बड़े फैसले आप निक्ची तोर पे लेंगे और बिश्पती का सनी का और मंगल का एक साथ बिराजमान होना वैया स्थान पे जो यह तो दिखाता है कि कर्ज से रिलेटेट कुछ बड़े फैसले निक्ची तोर पे लेंगे लेकिन हो सकता है कि इस महेंने कुछ मित्रों से आपको परिसानियों का सामना करना पड़े या प्रिम सम्मंद में बाधाय उत्पल होने के स्थिती उत्पल हो सकती है संपूर्ण जानकारी के साथ बढ़ता हूँ चलिए अप्रिल महा के रासी पिल की और कुम रासी वाले सबसे पहला लगन का स्वामी अपनी रासी में सनी मकर रासी में गोचर कर रहा है और अब तो हुआ मंगल के साथ बैठ करके अंकारा क्यों के उत्पति भी कर रहा है साथ में बिर्सपती भी जो है अतिचारी हो करके चल रहे है जो यहाँ दिखाता है कि इस महिने आप बड़े फैसले लेंगे और समाज में कुछ ऐसे छवी बनाएंगे कि लोग आपका तारिप करेंगे यानि इस महिने जीवन का कोई अखंड बड़ा परिवर्तना करने के लिए उतावन रहेंगे क्योंकि कर्म चेतर का स्वामी मंगल भी उच्च का हो रहा है तो जो वेक्ति इंजिनरिंग से रिलेटेड काम में है जो प्रपटी से रिलेटेड काम में है जो इलेट्रोनिक से रिलेट काम में है जो सौट्वेर से रिलेटेड काम में है जो इलेट्रोनिक के साथ में कुछ बड़े फैक्टरी से रिलेटेड काम में है सबी लोगों का निक्षित तोर पे बहुत बढ़िया होगा जो कहीं न तो कहीं जो वेक्ति पेटोलियम पदात या संपतिस रिलेटेट काम में ठेकदारी में है आपके लिए उच्च का मंगल इस महीने बहुत ही विशेश लापकारी योग बनाने वाला है जो सरकारी नौकरी में है 14 अपरिल के बाद आप बड़े फैसले लेंगे 14 अपरिल के बाद आप मन चाहा जहां पद्दोनतिक प्राप्ति करना चाते हैं पद्दोनतिक के प्राप्ति होगी 14 अपरिल के बाद कुमरासी वाले जब सुर्य उच्च का होगा कुछ सरकारी करफ़ारी आपके बातों कर इस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, आपके मान नहीं कर रहे थे, आपके वह भी मान और सम्मान करने लगेंगे जो इस्टोक एक्षेंस रिलेटेड है आपको इस महिने थोड़ी से आज थिरताएं का सामना करना पड़ेगा क्योंकि उच्च कर आओ पंचा माउस में बैठना, जो फिलाल अभी तो आपके इस्टोक एक्षेंस रिलेटेड कुछ लाब तो दे रहा है लेकिन कोई स्वेंस उच्च का राहो मिथुन राशी में होता है और मिथुन राशी के स्वामे बूद जो है 7-27 अपरिल के मद्धे में जो है नीचे के मिन राशी में रहेंगे जो यहाँ दिखाता है कि इस महिने कहीं न तो कहीं आपको जो है श्टोक एक्षेंस रिलेटर 14 अपरिल के बाद भाई नुकसान का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि 14 अपरिल तक बुद्धात्यों को उत्पती रहेगी तो यहाँ दिखाता है कि कुछ मित्रों से 14 अपरिल तक आपको धन की प्राप्ती रुनतिक की प्राप्ती होगी लेकिन इस महिने जतने भी बड़े फैसले होंगे वह परिवारिक फैसला हो या प्रशनल कोई फैसला हो 14 अपरिल के बाद सभी प्रफेक्ट फैसला लेंगे और एक बड़ा निरने आपको इस महिने जीवन में निश्चित तोर पे जबरदस सफल बनाएगा यह महिना यह भी दिखता है मितुनरासी वाले कि जो लोग आपको मासित तोर पे फटालित कर रहे थे आप से ठक ठक के पैसा ले रहे थे उन लोगों से भी जो है आप लोग ठाम करेंगे और खुद से अपनी धन की प्राप्ती भी करेंगे यह भी असपर्ट तोर पे दिखता है धन अस्थान के अगर मैं बात करता हूँ तो उच्चका केतू विराजमान है आय अस्थान पे और धन अस्थान पे स्वयन जो है 14 अप्रिल तक तो आपको धन की किसी परकार की कौमी नहीं रहेगी लेकिन 14 अप्रिल के बाद आपको धन से रिलेटट थोड़ी सी समस्याओं को सामना करना पड़ सकता है 14 अप्रिल तक की बात ही नहीं करता हूँ 7 अप्रिल तक तो विदेश से रेलेटेट है जो कर्विछेतर में आपके ठीक रहेगा लेकिन 7 अप्रिल के बाद विदेशों से जो आपका आना जाना एक्सपर्ट इंपुट का वैपार हो रहा था उसमें थोड़ी सी बादाओं का सामना करना पड़ सकता है सरकारी पंदोनती के छेतर में कुछ सतुर्टा आपके जो बने हुए थे जो आपके थोड़ा से डैमेज कर रहे थे उन लोगों से साउधान होनी क्या अब सकता है साथ अप्राइल साथ 27-अप्रिल के मंद्ध में जो है सरकारी कर्व छेतर में आपको थोड़ी से संगरज करना करना पड़ सकता निक्ची तोर पे है बात लोगों के लिए करना चाहतो जो प्रेम संब्द में है 14-अप्रेल के बाद आपका प्रेम संब्द में 14 अपरिल से जो है विवाह की कारिकरव आपके सूभ होने चालू हो जाएंगे 14 अपरिल के बाद आपका दामपत्य जीवन में ठीक हो जाएगा लेकिन पूरे महीने जो है थोड़ा सा जीवन साती से हलका बैचारिक मतभेद की स्थिती उत्पन रहें नहीं किया वैसकता है सिक्षा की बात मैं करता हूँ इस मेहने 7 अपरिल के बाद आपके सिक्षा की स्थिती बहुत अच्छी नहीं रहेगी चाहते हैं, गर्म से रिलेटेट थोड़ी से परिसानियों का सामना करना पड़ेगा, जो गर्म धारन अलड़ी कर चुके हैं, आपको विशे साउधानी रखने की आवे सकता है, मैं यहाभी देख पा रहा हो, कि नीच्च का बूद जो है, आपके संतान कुशिश में इस तरह क कर्म करेंगे, कि जिसके करना पूद से चिंतित रहेंगे, संतान के सफलता हैं, आपको थोड़ी सी मानसिक तनाव की स्थित्या उत्पन करेंगी, यह संतान के लिए इमाहना सुभ बिलकुल भी नहीं है, जीवन साती से तालमल बहुत पड़ियां रहेगा, इस पे कोई सक न रहेंगे, साथ महीं हभी मैं बताना चाहता हूँ कि साथ अपरिल साथ 27 अपरिल के मद्धे में जो है, जैसे ही बुद्ध नीचे के होंगे, प्रेट से रिलेटेड और पैरो से रिलेटेड विशेष करके कष्टकारी आपका यह महिना रहने वाला है, अता इस महिनी जितना जादा से जादा हो सकता है, आप सिव चालीचा का पार्ट करेंगे, तो स्वास्त से रिलेटेड आपको लाब मिलेंगे, बुद्ध वार के दिन गनीच जी को आप यह तो सोप चड़ा दे या फिर बुद्ध वार के दिन गाई को जाकर कर हरी घाज खेलाते हैं, तो इस महि इस महिने आप ना पढ़े केस मुकदमा में, अगर केस मुकदमा से रिलेटेडर आप किसी प्रकार के समस्या में पढ़ते हैं, तो इस महिना निक्चित तोर पे आपको हार का सामना करना पढ़ेगा, हलाकर जो अलड़ी विशेश करके जो चाह रहे थे कि किसी प्रकार का ब साथ में कुछ लोग धार्मी कस्थल पर याता करना चाते थे, वह भी हो सकता है, बहुत अद्धक सफल हो। सुस्वास्त को ठीक रखनी के लिए और केस मुकदमा से बचनी के लिए जो है, पूरे महिने जो है आप बुधवार के दिन 99 का सेवन बंद कर दे और बुधवार के दिन परियास करे हरे लंग का वस्त्र धारम करने के लिए, देखिएगा यह महिना में कुमरासी वाले आपके आपके पास और अच्छी जनकारी के साथ तब तक बने रहे मेरे चैनल पे जिसका नाम है ब्रह्म जोतिष ग्यान और मैं हूँ जोतिष डॉक्टर रभी गुप्ता, नमस्कार